हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर। चलो बच्चों, कल मैंने क्वेश्चन प्रोवाइड किया था जिसमें मैक्सिमम क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए होंगे, ऑब्जेक्टिव भी और प्रश्न भी। जो बच्चे प्रश्न देख कर गए थे उनको लगेगा वास्तविक रूप से, क्योंकि अभी मैंने मिलाया जब तो बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ पर आए हुए थे। चलिए बच्चों, यहाँ पर हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा देते हैं। पहला का यहाँ पर आप देखिए कि एक मीटर पर सेकेंड प्रारंभिक वेग से तथा त्वरण एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और यहाँ पर समय भी एक सेकंड दिया है, तो जब आप निकालोगे तो अंतिम वेग जो है वो दो मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। पृथ्वी तल से किसी पिंड को अधिकतम दूरी तक फेंकने के लिए 45 डिग्री कोण पर फेंकना होता है। पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्वीय बल का मान लगभग शून्य होता है, केंद्र पर तो बिल्कुल शून्य होगा। ठीक है बच्चों, यदि कार्य का मान ऋणात्मक हो उसके लिए एक मान ऋणात्मक होना जरूरी है, तो ये जे और जे वाला भाग देखिए तो सी नंबर हो जाएगा। अब कुछ लोग कहेंगे कि आई और जे, भाई तो आई और जे यहाँ पे हो ही नहीं सकता है, होना चाहिए तो जे और जे से जब गुणा होगा तो ये जे और जे से गुणा होगा तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए बच्चों, यहाँ पर इस न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी पेपर आया है, इसको मैं बाद में सॉल्व करके बता दूंगा, जो भी सॉल्व किए हों शक्ति बराबर, तो इसे आप लोग बताना। किसी पिंड पर कोई भी नेट बाह्य बल कार्यरत नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा कहते हैं? यदि बाह्य बल ना हो बच्चों तो वेग एक समान रहता है, यदि बाह्य बल ना हो तो वेग एक समान रहता है। यदि पृथ्वी पर चलेगा, यदि यहाँ पर दिया होता पृथ्वी पर, तो फिर वेग धीरे धीरे कम हो जाता, लेकिन यदि कोई कंडीशन नहीं दिया है कहाँ पर तो वेग एक समान बना रहता है। ठीक है, अभी इसका आंसर आप लोगों को पता हो जाए पांचवें का तो आप लोग बताना। ठीक, आगे चलें बच्चों, एक समान त्वरित गति में है ना परिवर्तन की दर समान, एक समान त्वरित गति होगा तो वेग में परिवर्तन की दर समान होगा, वेग समान होगा तभी वो वेग में परिवर्तन समान होगा तभी एक समान त्वरित होगा। किसी एक सेंटीमीटर भुजा वाले घन का आयतन, जब बच्चों घन का आयतन मीटर में निकालना है तो मीटर के लिए अपन को करना पड़ता है एक बटा सौ का क्यूब इन दस घाते माइनस छः मीटर। ठीक है, कुछ लोगों को ये समझ में नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पर दस घाते माइनस छः मीटर हो जाएगा। आगे देखिए, किसी क्षण वस्तु का बेस वेग उस क्षण स्थान समय ग्राफ के बराबर होता है। बताओ बच्चों, प्रवणता के बराबर होते हैं, यहाँ पे प्रवणता लिख लेना। संवेग में परिवर्तन की दर को आवेग कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? आवेग। किसी वस्तु का वेग उसके गणित गतिक जड़त्व का माप है। यदि केवल होता बच्चों जड़त्व का माप तो द्रव्यमान भी लिख सकते हैं। ठीक है, क्या? द्रव्यमान। तो आप लोग बताना क्या लिख के आए हो। वैसे यहाँ पर गतिक है तो वेग को प्रदर्शित करेगा। आगे देखिए, किसी पिंड को अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने पर गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहलाता है, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। आगे देखिए बच्चों, यहाँ पर आप देखिए जड़त्व आघूर्ण का बिल्कुल राइट है। जब एक समान गति होगा मतलब वहां पर बाह्य बल जीरो होगा। दूसरा कंडीशन बच्चों, परिवर्ती बल द्वारा किया गया द्रव्यमान केंद्र जो आपका यहाँ पे नीचे हो जाएगा।
ठीक है। और यहाँ पर आप देखिए परिवर्ती द्वारा किया गया कार्य, कार्य होता है बल गुणे विस्थापन, ठीक है बच्चों। और कौन सा बचा? घूर्णी संतुलन। घूर्णी संतुलन मतलब आपका हो जाएगा, आ, सेकंड का एफ इंटू आर, ये घूर्णी संतुलन हो जाएगा। कोणीय संवेग मतलब R into P, R into P, okay. यहाँ पर मैंने क्लियर करा दिया। आगे देखिए एक वाक्य में उत्तर, जब कोई त्वरित गति वृत्ताकार होता है, कारण क्या बताओ, त्वरित गति वृत्ताकार कब होता है? जब वेग का परिमाण नियत रहे। इसका आंसर हो जाएगा जब वेग का परिमाण नियत रहे तो त्वरित गति वृत्ताकार होता है। जब कोई त्वरित गति परवलयाकार कब होता है? जब त्वरण अचल रहे बच्चों, त्वरण अचल रहे तो आपका वेग का त्वरित गति परवलयाकार होता है। मेज पर रखी 100 ग्राम द्रव्यमान की किसी वस्तु पर अभिलंब प्रतिक्रिया का मान कितना होगा? 100 ग्राम की वस्तु है बच्चों, है ना, और आप लोग जानते हैं अभिलंब प्रतिक्रिया एफ बराबर कितना होता है, एम ए, एफ बराबर एम ए। तो आप यहाँ पर नौ दशमलव आठ, नौ दशमलव आठ गुणे आप सौ का गुणा करोगे, तो जब इसका सौ का गुणा करोगे तो नौ सौ अस्सी आ जाएगा। कितना आ जाएगा? नौ सौ अस्सी। ठीक, आगे देखिए दो शून्योत्तर सदिश का सदिश गुणा कब शून्य होता है बताओ। जब आप लोगों ने सदिश की बात की गई ना, अदिश में होता है ए डॉट बी बराबर जीरो, अदिश गुणनफल, ठीक है, ए डॉट बी। लेकिन यहाँ पर बच्चों ए क्रॉस बी बराबर जीरो कब होगा? ये लंबवत होता है। लेकिन जब सदिश का सदिश गुणनफल में कब शून्य होगा? जब समांतर होगा। जब सदिशों का अदिश गुणनफल होता तो वहां पर लंबवत कहते हैं, लेकिन सदिशों का सदिश गुणनफल इसलिए समांतर हो जाएगा। आगे देखिए बच्चों, चंद्रमा को पृथ्वी के आसपास वृत्तीय कक्षा में चक्कर लगाने के लिए अभिकेंद्रीय बल कौन प्रदान करेगा? गुरुत्वाकर्षण बल। किसी वस्तु को अभिकेंद्रीय बल प्रदान करता है पिंडों के बीच में तो गुरुत्वाकर्षण बल प्रदान करता है। प्रक्षेप गति एक समतली गति है, बिल्कुल सत्य है। जब किसी गतिमान बक्से पर कोई बाह्य बल आरोपित नहीं करते तो उसके सतह के मध्य घर्षण बल शून्य होता है, गलत है, शून्य नहीं हो सकता भाई, क्योंकि गतिमान है, गति करेगा बक्सा तो भाई वहां पे कहीं ना कहीं घर्षण होगा। अगला नंबर देखिए, मिला लीजिएगा बच्चों, एमपी बोर्ड से जो भी बच्चे अदर स्टेट से बच्चे भी हों तो देख सकते हैं आप लोग। संरक्षी बल के विरुद्ध किया गया कार्य स्थिति कोई परिवर्तन नहीं करता, गलत है। फिर बाकी ये दोनों सत्य है। गुरुत्वीय क्षेत्र एक सदिश राशि है और समान द्रव्यमान एवं पदार्थ के ठोस गोले एवं ठोस बेलन में से गोले का जड़त्व आघूर्ण अधिकतम होता है, बिल्कुल सत्य है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी प्रश्न जिसको नहीं पता मैं इसको शेयर कर दूंगा बच्चों, टेलीग्राम में अभी के अभी शेयर कर दूंगा, जिस बच्चे के पास ना हो तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, ठीक है। टेलीग्राम में जैसे अदर प्राइवेट स्कूल वाला बच्चा है कोई भी, तो यदि अदर स्टेट का बच्चा है तो Shiv coaching classes का टेलीग्राम है, वहाँ पर आप ज्वाइन कर लें। यहाँ पे सारे प्रश्न हैं और इन प्रश्नों को मैं लगभग आपको बहुत सारे प्रश्न बताया भी था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग देखे होंगे बच्चों। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।